Hello everyone, I am Shweta Jumani और आज मैं आपको पताऊंगे कुछ बातें जो मेरी समझ में आती हैं about धन तेरस धन तेरस को माना जाता है कि धन की पूजा होती है, सोना चांदी खरीते हैं मगर अच्छली धन तेरस का मतलब होता है धनवंत्री भगवान की पूजा और सबसे बड़ा धन तो हम सब जानते ही हैं, सबसे बड़ा धन होता है health, not exactly wealth, no doubt wealth बहुत काम आती है अगर आपकी health खराब हो so make sure this धन तेरस, you are doing the pooja of धनवंत्री भगवान जो विश्नु का रूप है, God of Medicine है और आप हमेशा मुझे सुनते होंगे, उनको प्रमोट करते हुए specially for sick people, ताके घर में sickness ना आए और जो sick लोग हैं, उनके पास में तो उनकी photo रखनी चाहिए आजकल medicine chemical से बनता है, लेकिन असली medicine होता है जो खाना हम खाते है अपने body को nutritious खाना देना, वो ही actual medicine है So, धन्तेरस के दिन, actually बरतन खरीदे जाते होंगे क्योंकि सबसे important चीज है खाना खाना So, खाने के बरतन अच्छे होने चाहिए, तूटे फूटे बरतन घर में नहीं रखने चाहिए cleanliness बहुत जरूरी है, kitchen में especially क्योंकि वो खाना हमारे अंदर जाता है और हमें पॉस्टिंग बनाता है So, along with buying your gold and jewellery, this time do pray to Dhanvantri and buy some kitchen utensil